सो, आज हम पढ़ेंगे LCM least common multiple. So three three ways to find LCM. इसमें सबसे uh, पहले नंबर पे हम पढ़ेंगे multiples method. Multiples method is very simple. इसमें सिर्फ uh, हम टेन को मल्टीप्लाई करेंगे one two three four five and so on. So इससे टेन के मल्टीपल्स क्या आएंगे? Ten into one is equal to ten, ten into two is equal to twenty and इसी तरह ten into ten is equal to hundred. So ये मल्टीपल्स आ गए टेन के एंड सो ऑन। इसके बाद हम ट्वेंटी फाइव के मल्टीपल्स को मालूम करेंगे। So twenty five into one is equal to twenty five, twenty five into two is equal to fifty and so on. So अब इसमें हम कॉमन कॉमन मल्टीपल जो है वो फाइंड करेंगे। सो इसमें कॉमन मल्टीपल फिफ्टी एंड हंड्रेड है। इसके बाद वन फिफ्टी भी इसमें कॉमन मल्टीपल आएगा। सो लीस्ट का मतलब है इसमें सबसे छोटा मल्टीपल अब कौन सा है। सो इसमें सबसे छोटा मल्टीपल फिफ्टी है। सो इसी तरह LCM टेन और ट्वेंटी फाइव का LCM फिफ्टी है। इसके बाद नंबर टू टाइप हम पढ़ेंगे prime factors method. Prime factors method हम कैसे मालूम कैलकुलेट करेंगे। इसमें LCM of twelve and eighteen हम अब फैक्टर्स इसके मालूम करेंगे। सो ट्वेल्व के फैक्टर्स हैं two, two into six so is equal to twelve. इसके बाद two into three is equal to six, three into one is equal to three. So twelve के फैक्टर्स टू, टू एंड थ्री है। इसी तरह एटीन के फैक्टर्स हम मालूम करेंगे two into nine is equal to eighteen. इसी तरह एटीन के फैक्टर्स हैं टू, थ्री, थ्री। अब इसके बाद हम जो इसमें कॉमन है उनमें से एक लेंगे। सो टू टू इसमें कॉमन है तो इससे हमने टू लिया और थ्री थ्री कॉमन है तो इसमें हम हमने थ्री लिया। इसके बाद जो कॉमन नहीं है वो हम इंडिविजुअली एक एक जि, जितनी भी हो वो सारे लेंगे। तो इसी तरह टू और थ्री भी इसके साथ आ गए। सो इन सारों को अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर थर्टी सिक्स आ जाएगा। Two into two into three and into three so is equal to thirty six. So ये प्राइम फैक्टर्स मेथड्स के ज़रिए हमने LCM मालूम कर दिया थर्टी सिक्स। इसके बाद हम कॉमन डिवीजन मेथड पे हम LCM मालूम करेंगे। सो कॉमन डिवीजन मेथड ऐसा है कि हम दोनों ट्वेल्व और एटीन दोनों को इकट्ठे ले लेंगे और देखेंगे कि ये सबसे छोटे से हम स्टार्ट लेंगे। अगर ये टू पे डिवाइड होगा, हाँ ये टू पे डिवाइड हो सकता है तो टू सिक्स Twelve and two nine is equal to eighteen. इसके बाद हम सिक्स और नाइन को देखेंगे। सो सिक्स टू पे डिवाइड हो सकता है, so two into three is equal to six और नाइन डिवाइड नहीं हो सकता तो नाइन हम नीचे वैसे के वैसे नाइन लेके आएँगे। इसके बाद थ्री पे दोनों हो सकते हैं, आप देख लें three into one is equal to three and three into three is equal to nine और इसके बाद नीचे वन और थ्री आ जाएगा। इसके बाद three into one is equal to three. So अब हम सारे फैक्टर्स जो है ये two into two into three into three ये सारे एक साथ ले ले लेंगे और इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो इससे थर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। सो आंसर जो भी मेथड आप यूज़ करेंगे उसका आंसर सेम ही आएगा। सो इस ये था LCM method. सो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए आगे। Thank you very much.